इम्तिहान लेता हूँ। मुझे बताना कि जो Nitrogen Oxide है, जो Nitrogen Oxide है ये हमारे स्मूथ मसल के जब अंदर जाती है तो एक एंजाइम को एक्टिवेट करती है। जब वो एंजाइम एक्टिवेट होता है तो फिर हमारा स्मूथ मसल रिलैक्स करता है। ये मैंने आपको सीवीएस में भी पढ़ाया था, एंडोक्राइन में भी पढ़ाया था, और हमने मस्कुलोस्केलेटल में ये दोबारा बात पढ़नी है। तो मुझे जरा अभी शाबाश डॉक्टर काशिफ आप बताएं जरा कि अ, कौन सा ऐसा एंजाइम होगा जो आपकी Nitrogen Oxide है एक ए, मतलब चले मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जो Nitrogen Oxide है ना, Nitrogen Oxide इसने आपके सेल में जाके स्मूथ मसल में जाके क्या करना होता है, साइक्लिक जीएमपी के लेवल को ज्यादा करना होता है। साइक्लिक जीएमपी के लेवल को क्या करना होता है, ज्यादा करना होता है। यस, ये एडिनाइल साइक्लेट के ऊपर काम करती है और साइक्लिक जीएमपी के लेवल को ज्यादा करती है। लेकिन आपने मुझे ये सोच के बताना है कि जब साइक्लिक जीएमपी ज्यादा होते हैं तो हमारा एक हार्मोन, एक हमारा एंजाइम होता है वो वो एक्टिवेट हो जाता है। जी MLC phosphate, yes doctor Khizar excellent, शाबाश। हमारा एक स्मूथ मसल के अंदर मैंने आपको दो हार्मोन पढ़ाए थे और अल्लाह के बंदे सारे भूले हुए हैं। देखिए मैंने आपको कहा था कि आपके दो तरह के हार्मोन होते हैं, कौन कौन सा आता है? एक होता है एमएलसी मायोसिन लाइट चेन, इसको हम कहते हैं MLC kinase. MLC kinase, MLC kinase क्या करता है? फॉस्फोराइलेशन कराता है। और हमारे जो मायोसिन चेन होती है उसके साथ फॉस्फेट ग्रुप को अटैच कराता है, उससे क्या होती है, स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। लेकिन सिंपल मैंने आपको कहा था कि आपने इस तरह याद रखना है कि जो एमएलसी काइनेज है ये क्या करता है, स्मूथ मसल की कॉन्ट्रैक्शन कराता है। जब भी एमएलसी काइनेज एक्टिवेट होगा तो कॉन्ट्रैक्शन होगी। लेकिन जो आपके साइकिल, जब आपकी Nitrogen Oxide जाती है और साइक्लिक जीएमपी ज्यादा होता है तो जो एमएलसी फॉस्फेट, जो एमएलसी फॉस्फेटेज फॉस्फेट है, एमएलसी फॉस्फेट, पता नहीं ये फॉस्फेटेज है या फॉस्फेट है, तो एमएलसी फॉस्फेट जो है ये क्या करता है, ये रिलैक्सेशन कराता है। ये क्या करता है, रिलैक्सेशन कराता है। मतलब कि अगर हम इसकी बायोकेम की बात करें तो जो एमएलसी फॉस्फेट है ये क्या करता है, रिमूव कर लेता है। किसको रिमूव कर लेता है, फॉस्फेट को। ये फॉस्फेट को मायोसिन चेन से रिमूव कर लेता है, जिससे क्या होती है, रिलैक्सेशन हो जाती है। जिससे क्या होती है, रिलैक्सेशन हो जाती है। तो जो आपका फॉस्फेट है, लगता हमें यह है कि जो फॉस्फेट है ये ऐड कराएगा, जो फॉस्फेटेज है ये ऐड कराएगा, लेकिन ये ऐड नहीं कराता, ये रिमूव कराता है। मैंने आपको सीवीएस में ये पढ़ाया था। और जो आपका काइनेज है, काइनेज क्या करता है, हमारे फॉस्फेट ग्रुप को ऐड करा देता है। फॉस्फेट ग्रुप को क्या करा देता है, ऐड करा देता है, किसके साथ, एमएलसी के साथ, ठीक है। मायोसिन लाइट चेन, जो मायोसिन लाइट चेन होती है उसके साथ फॉस्फेट जब अटैच होगा तो कंट्रैक्शन होगी। और ये एंजाइम कौन करता है, ये हमारा एमएलसी काइनेज करता है। इससे क्या होती है, कॉन्ट्रैक्शन होती है। और जो फॉस्फेटेज है ये रिमूव कर लेता है, किसको रिमूव कर लेता है, फॉस्फेटेज को, फॉस्फेट को, जिससे क्या होती है, रिलैक्सेशन होती है। तो जब आप किसी पेशेंट को Nitrogen Oxide दोगे, जब आप किसी पेशेंट को Nitrogen Oxide दोगे तो क्या होगा, जो Nitrogen Oxide है ये क्या करेगा, एमएलसी फॉस्फेटेज को अल्टीमेटली एक्टिवेट करेगा। जब एमएलसी फॉस्फेटेज एक्टिवेट होगा तो क्या होगा, रिलैक्सेशन होगी। और जरा शाबाश मुझे सीवीएस वाले लावे जरा बताएंगे। मैंने आपको कहा था कि जो बीपी के मरीज होते हैं जिनमें ब्लड प्रेशर का बड़ा मसला होता है, उनके लिए तो जो तरबूज होता है वो बहुत अच्छा होता है। तो कोई मुझे बंदा कनेक्शन बता सकता है कि तरबूज का बीपी के साथ क्या कनेक्शन है? जी जरा शाबाश डॉक्टर काशिफ, आपसे मुझे उम्मीद है। सैयद आसिम माशाल्लाह, जबीउल्लाह, डॉक्टर जोहा कहाँ है, वो भी सीवीएस में प्रेजेंट थी, तो मुझे जरा बताएं शाबाश कि तरबूज का उसके साथ क्या ताल्लुक है। जी डॉक्टर काशिफ एक्सीलेंट। देखिए जो तरबूज होता है ना, तरबूज, तरबूज में एक हमारा होता है एल आर्जिनिन। एल आर्जिनिन क्या करता है? एल आर्जिनिन अल्टी मतलब एल आर्जिनिन डिफरेंट प्रोसेस के ऊपर काम करता है और क्या करता है, हमारी Nitrogen Oxide के लेवल को बढ़ाता है। देखें हम इसको पढ़ ही लेते हैं। जब आपकी बॉडी में एल आर्जिनिन ज्यादा होता है, मैंने आपको ये सीवीएस में बनी भी हुई है डायग्राम, जब एल आर्जिनिन ज्यादा होता है तो एल आर्जिनिन किस में होता है, तरबूज में होता है। जब आप तरबूज खाते हो तो एल एल आर्जिनिन आपकी बॉडी में जाता है और एल एल आर्जिनिन ज्यादा हो जाता है। जब एल आर्जिनिन ज्यादा होता है तो क्या होता है, आपकी बॉडी में Nitrogen Oxide ज्यादा हो जाता है। Nitrogen Oxide क्या होता है, ज्यादा होता है। जब Nitrogen Oxide ज्यादा होता है तो क्या होता है, जो क्या होती है, वेजोडाइलेशन। जाहिर बात है जो स्मूथ मसल होंगे वो क्या होंगे, रिलैक्स होंगे। तो ये काफी मतलब आ, मैंने सुना ही था कि जो तरबूज होता है ये बीपी के लिए बहुत अच्छा होता है। इसकी वजह ये है कि तरबूज में क्या होता है, एल आर्जिनिन होता है। एल आर्जिनिन क्या करता है, Nitrogen Oxide के लेवल को बढ़ाता है, जिससे क्या होती है, वेजोडाइलेशन होती है। और आपको पता होना चाहिए कि जो तरबूज होता है it is also good for erectile, उसके लिए, इरेक्शन के लिए। जो मेल होते हैं इनमें इरेक्शन के लिए भी जो तरबूज है ये अच्छी चीज है, क्योंकि इसमें एल आर्जिनिन होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है, एल आर्जिनिन होता है। तो ये आपने चीजें याद रखनी है, ये एक एक्स्ट्रा बात थी लेकिन आपको पता होनी चाहिए। ठीक हो गया, तो जरा हम आगे चलते हैं। एन, हमारा एनओ हो गया है, उसके बाद है जी आपका गैरेलिन। उसके बाद है आपका गैरेलिन। जो गैरेलिन होता है, गैरेलिन क्या करता है, ये गैरेलिन कहाँ से बनता है, स्टमक से बनता है। जो आपके, जो आपका मैदा है वो एक हार्मोन बनाता है और उसको हम कहते हैं गैरेलिन कहते हैं। और इसने आपको भूख लगवानी होती है। जो आपको भूख लगती है it is due to ghrelin. Ghrelin ने क्या करनी होती है, इंक्रीज एपिटाइट। इसने क्या करना होता है, एपिटाइट को इंक्रीज करना होता है। एपिटाइट को क्या करना होता है, इंक्रीज करना होता है। तो जब गैरेलिन बनेगा तो क्या होगा, आपको भूख ज्यादा लगेगी। आपको क्या होगा, भूख ज्यादा लगेगी। और इसकी प्रोडक्शन कब होती है, तो इसकी प्रोडक्शन होती है फास्टिंग स्टेट में। जाहिर बात है जब आप कुछ खाओगे नहीं तो इसकी, इसकी प्रोडक्शन कब होगी, इसकी प्रोडक्शन होगी फास्टिंग स्टेट में। जब आप मतलब रोजा रख लेते हो या फास्टिंग स्टेट में हो तो उससे क्या होता है, उससे इसकी प्रोडक्शन ज्यादा होती है और आपको भूख लगती है। और जब आप खाना खा लेते हो तो जाहिर बात है इसकी प्रोडक्शन क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो its production decrease by food, और इसकी प्रोडक्शन ज्यादा कैसे होती है, फास्टिंग स्टेट में। और एक और चीज, एक हम ना बायोकेम में एक सिंड्रोम पढ़ेंगे जिसको हम कहते हैं Prader Willi syndrome. I think इसमें ना 15 क्रोमोसोम का डिफेक्ट होता है। तो एक सिंड्रोम हम पढ़ेंगे जिसको हम कहते हैं Prader Willi syndrome, Prader Prader Willi syndrome, Prader Willi syndrome, इसको हम पढ़ेंगे बायोकेम में। ये लिखा हुआ है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये।
तो जब प्रेडर विलाई सिंड्रोम होता है तो प्रेडर विलाई सिंड्रोम में हमें नहीं रीजन का पता, लेकिन प्रेडर विलाई सिंड्रोम में क्या होता है, गैरेलिन, जो आपका गैरेलिन है ज्यादा होता है, जो गैरेलिन क्या होता है ज्यादा होता है। तो आ, उसने लिखा भी हुआ है वहां पर जाके कि जब गैरेलिन ज्यादा होगा तो क्या होगा, ओबेसिटी होगी। जाहिर बात जब भूख उसको ज्यादा लगेगी तो क्या होगा, उसको ओबेसिटी हो जाएगी। तो इसको क्या होगी, कंजेनाइटल ओबेसिटी होगी। इसको क्या होगी, कंजेनाइटल ओबेसिटी होगी। या फिर हम एक और मरीज है और उसकी हमने कर दिया gastric bypass surgery, gastric gastric bypass surgery, मतलब कि उसको हम, उसका जो स्टमक है उसको उड़ा दिया है, जो उसकी खुराक की नाली है उसको हमने उसके ड्यूडेनम के साथ अटैच कर दिया, स्टमक को बाईपास कर दिया है। तो जाहिर बात है जब स्टमक ही नहीं रहेगा, स्टमक में कोई फूड ही नहीं जा रहा, तो क्या होगा, जो आपका गैरेलिन है वो बनेगा ही नहीं। तो it decrease by gastric bypass surgery, it increase in Prader Willi syndrome, it decrease by food and it increase by fasting state. तो ये एक आसान सी बातें हैं, ये एक बिल्कुल आसान सी बातें हैं। ओके जी, एक इसके अलावा हमने एक और हार्मोन पढ़ा था Leptin, ठीक है, एक हमने और हार्मोन पढ़ा था और वो था Leptin. Leptin मैंने कहा था कि Leptin मेक्स you thin, ठीक है, ये क्या करता है, आपको पतला करता है। जो गैरेलिन है, गैरेलिन क्या करता है, आपको मोटा करता है, और जो Leptin है ये क्या करता है, आपको पतला करता है। Leptin ये आपकी बुक पे नहीं लिखा हुआ, आपकी एंडोक्राइन, एंडोक्राइन में लिखा हुआ है, अगर आप चाहते हैं तो आप इसको लिख सकते हैं, लेकिन आपकी एंडोक्राइन में ये बात लिखी हुई है। जो Leptin है it is satiety hormone. Satiety का मतलब क्या होता है, जब जब आप माशाल्लाह सात रोटियां खा लेते हैं तो जब जो आपको फीलिंग आती है उसको हम कहते हैं स्टाइटी, कि पेट भर गया। तो जो पेट भरने की फीलिंग है उसको हम कहते हैं स्टाइटी। तो it is satiety hormone, जो आपको मतलब फीलिंग ऑफ फुलनेस, कि आपका पेट भर गया है, इसको हम कहते हैं स्टाइटी। और ये क्या है, एक स्टाइटी हार्मोन है। और कौन बनाता है, हमारे एडिपोज टिश्यूज बनाते हैं। जो एडिपोज टिश्यूज हैं, मतलब कि जाहिर बात है एक मोटा बंदा है तो उसमें क्या होंगे, एडिपोज टिश्यूज भी ज्यादा होंगे। जब उसमें एडिपोज टिश्यू भी ज्यादा होंगे तो क्या होगा, उसमें Leptin भी ज्यादा होगा। और Leptin क्या करता है, हमारे स्टाइटी मतलब हमें भूख कम लगने देता है। और अगर इसकी हो जाती है म्यूटेशन, मतलब फर्ज करो एक पेशेंट और उसकी उसको हो गई है इसकी म्यूटेशन, तो जब इसकी म्यूटेशन होगी तो जाहिर सी बात है कि जब इसकी म्यूटेशन होगी तो आपका जो Leptin है वो काम ही नहीं बनेगा ही नहीं। Leptin जब कम बनेगा तो क्या होगा, उस पेशेंट को क्या हो जाएगी, कंजेनाइटल कंजेनाइटल ओबेसिटी हो जाएगी, कंजेनाइटल ओबेसिटी हो जाएगी। ओके जी, अच्छा मुझे कोई एक्सीलेंट सा बंदा बता सकता है, मैंने आपको एंडोक्राइन में एक चीज पढ़ाई थी, मैंने कहा था गांव में ना, गांव वाली साइड में एक चीज हम यूज करते हैं भंग, उसको हम कहते हैं भंग। तो मैंने आपको एक चीज बताई थी कि भंग में ये चीज बड़ी ज्यादा होती है, कोई बता सकता है मुझे? जी डॉक्टर काशिफ, एंडोक्राइन में मैंने आपको लिखवाया भी था, भंग में एक चीज होती है। जी डॉक्टर जोहा, चलें आप सोचे जरा, फिर मैं आगे आपको बताता हूँ। नहीं पढ़ा, बताया था यार, चले मैं आपको बताता हूँ। जो एडिपोज टिश्यू होते हैं, एडिपोज टिश्यू में क्या होता है, एडिपोज टिश्यू में क्या होता है आपका मतलब Leptin बनता है, और Leptin क्या करता है आपकी कंजेनाइटल ओबेसिटी को क्या, जब Leptin की म्यूटेशन हो जाएगी तो क्या होगा, कंजेनाइटल ओबेसिटी हो जाएगी मरीज को। तो ये बिल्कुल आसान सी बात है।
उसके बाद है जी, हाँ, इसके अलावा एक और अहम बात, एक पेशेंट और वो सोता ही नहीं है, ऐसे लोग, ऐसे लोग आप, आपने अक्सर देखा होगा जब आपकी नींद पूरी ना हो या ऐसे लोग जो कम सोते हैं तो उनको भूख भी कम लगती है। इसकी वजह क्या है? जब आपको होती है स्लीप डेप्रीवेशन, स्लीप डेप्रीवेशन, आपको नींद नहीं आती। जब आपको होती है स्लीप डेप्रीवेशन तो स्लीप डेप्रीवेशन में क्या होता है? स्लीप डेप्रीवेशन में क्या होता है कि ये जो आपका Leptin है ये ज्यादा बनता है। Leptin क्या बनता है? ज्यादा बनता है। तो जब Leptin ज्यादा बनेगा तो स्टाइटी भी ज्यादा होगी। तो आपने याद रखना है कि जब हम सोते नहीं है तो क्या होता है, हमारा Leptin ज्यादा बनता है। जब Leptin ज्यादा बनता है तो क्या होता है, हमारा, हमें भूख नहीं लगती। तो आपने अक्सर देखा होगा अगर आपकी नींद नहीं पूरी होती तो आपको भूख ही सही तरह नहीं लग रही होती। तो it is due to leptin hormone. ये किस वजह से होता है? ये हमारी Leptin हार्मोन का मरहून मिन्नत है। ओके जी, अच्छा अब आप सबसे मेरा एक सवाल है, एक सवाल करते हैं फिर हम आगे चलते हैं और आगे बिल्कुल आसान से टॉपिक है। अच्छा, एक सबसे मेरा एक सवाल है, हमने कल ना एक चीज पढ़ी थी, मैंने आपको कहा था कि आपका ना एक कल हमने एक सिंड्रोम पढ़ा था, बल्कि उस सिंड्रोम का नाम मैं आपसे पूछता हूँ। मैंने कहा था एक पेशेंट है और उसको हो गया है गैस्ट्रीनोमा, ठीक है, उसको क्या हो गया है गैस्ट्रीनोमा, मतलब कि उसमें गैस्ट्रिन बहुत ज्यादा हो गया है, गैस्ट्रिन उसमें क्या हो गया, बहुत ज्यादा हो गया। तो गैस्ट्रीनोमा के मरीज को कौन सा सिंड्रोम होता है? जी डॉक्टर मिनाल और डॉक्टर समीना को पता है, बाकी किसी को नहीं पता। जी डॉक्टर नादिया और बाकी सारे सही बता रहे हैं। एक होता है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम, एक क्या होता है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम। ये यूवर्ल्ड का क्वेश्चन और ये बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आपको ये पता होना चाहिए, ये क्लिनिकली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मैं पढ़ा रहा हूँ। जो गैस्ट्रिनोमा है, गैस्ट्रिनोमा के मरीज को क्या होता है, जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम होता है। ओके, अब जाहिर बात है कि जब गैस्ट्रिनोमा होगा, जो जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम का पेशेंट है, इसमें गैस्ट्रिन बहुत ज्यादा होगा, इसमें क्या होगा, गैस्ट्रिन की प्रोडक्शन क्या होगी, बहुत ज्यादा होगी। ओके, इसको जरा यहीं पे फुल स्टॉप लगा दें। ये हो गई हमारे पास एक मरीज, एक मरीज है आपके पास और उसमें क्या है, जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम है। एक और मरीज है आपके पास और उसमें क्या है, एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस है, और उसमें क्या है, एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस है, एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस, एट्रोफिक क्या है, गैस्ट्राइटिस है। मतलब कि हम सिंपल बात याद रखते हैं कि उसको एच पाइलोरी का इन्फेक्शन हुआ है, उसको क्या हुआ है, एच पाइलोरी का इन्फेक्शन हुआ है, मतलब उसको कोई इन्फेक्शन हुआ है, तो उसमें क्या हो गया, उसमें एचसीएल की प्रोडक्शन कम हो गई है, उसमें एचसीएल कम हो रहा है। तो मुझे आपने ये सोच के बताना है कि क्या जब उसमें एचसीएल की प्रोडक्शन कम होगी एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस में, तो उसमें गैस्ट्रिन ज्यादा बनेगा या कम बनेगा? जो गैस्ट्रिन होगा फीडबैक के थ्रू वो ज्यादा बनेगा या कम बनेगा? जो गैस्ट्रिन होगा वो ज्यादा बनेगा या कम बनेगा? जी जाहिर सी बात है कि जब एचसीएल कम बन रहा है तो फीडबैक देगा पीछे के भाईजान आ जाएं मुझे बचा ले, तो एचसीएल कम बन रहा है तो वो फीडबैक देगा कि गैस्ट्रिन ज्यादा बने ताकि मेरी प्रोडक्शन ज्यादा हो, तो गैस्ट्रिन इसमें क्या होगा, ज्यादा होगा। तो अब आपके पास दो कंडीशन आई है, ठीक है, आपके पास दो कंडीशन आई हैं कि एक में एक क्या है जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम है और एक क्या है एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस है, एक क्या है एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस है। ओके, अब दो मरीज आपके पास आ गए हैं और दोनों में गैस्ट्रिन ज्यादा है, आपको नहीं पता चल रहा कि यार इसमें जो सिंड्रोम है, मतलब आप अभी आप उसके इनिशियल स्टेज पे हो डायग्नोस के, तो आपको नहीं पता चल रहा कि ये जो गैस्ट्रिन है आया कि ये ज़ोलिंगर एलिसन सिंड्रोम की वजह से हो रहा है इसको ज्यादा है, या फिर इसमें एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस है। अभी आपने कुछ भी नहीं किया, लेकिन आप उसको कैसे पता लगाओगे? आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो गैस्ट्रिन है आया कि ये एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस से रिलीज हो रहा है ज्यादा या फिर ये गैस्ट्रिनोमा की वजह से ज्यादा रिलीज हो रहा है? तो इसके लिए हमारे पास एक टेस्ट होता है, हमारे पास एक टेस्ट होता है जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं Secretin Test. इसको हम क्या कहते हैं, Secretin Test. और अपनी बुक पे एक बहुत प्यारी सी लाइन लिखें, उस लाइन का मतलब ये है, उस लाइन को सिंपल करके लिखते हैं, जो सेक्रेटिन होता है, जो अभी अभी बल्कि मुझे आप पहले तो ये बताएं ना, जो सेक्रेटिन होता है ये गैस्ट्रिन की प्रोडक्शन को कम करता है या ज्यादा करता है? नॉर्मल हम बात करते हैं, जो हर बंदा नॉर्मल है, मतलब नॉर्मल पर्सन में जो सेक्रेटिन होता है ये गैस्ट्रिन को कम करता है। सेक्रेटिन ने गैस्ट्रिन को कम करना होता है, सेक्रेटिन ने क्या करना होता है, गैस्ट्रिन को कम करना होता है। ओके, अच्छा, अब जरा इसको ध्यान से समझ लेना, ये क्लिनिकली इंपॉर्टेंट बात है। अब आपके पास दो मरीज आ जाते हैं, एक को ट्यूमर है और एक को एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस है, मतलब उसमें एचसीएल कम पैदा हो रहा है। जब एचसीएल कम पैदा हो रहा है तो उसमें क्या होगा, गैस्ट्रिक गैस्ट्रिन ज्यादा हो जाएगा हाइपरट्रॉफी की वजह से, फीडबैक की वजह से। ओके, अब जरा गौर करना यहाँ पे, अब आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो पेशेंट है इसमें गैस्ट्रिन आपका एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस की वजह से ज्यादा है या फिर ट्यूमर की वजह से ज्यादा है? तो आप उसको क्या दोगे, आप उसको दोगे एक्सोजीनस, आप उसको क्या दोगे, एक्सोजीनियस सेक्रेटिन। आप उसको बाहर से क्या लगाओगे, उसको सेक्रेटिन लगाओगे। जब आप उसको बाहर से सेक्रेटिन लगाओगे तो आपने याद रखना है, ओके ओके मैं थो, थोड़ा स्लो बोलता हूँ। देखिए मैंने आपको कहा कि जब आप उसको एक्सोजीनियस सेक्रेटिन दोगे, जब आप उसको बाहर से सेक्रेटिन लगाओगे, तो अब सेक्रेटिन क्या करेगा, आप हम जब जैसे हमने उसमें भी पढ़ा था कि एंडोक्राइन में भी हमने पढ़ा था कि जब हम बाहर से कोर्टिसोल देते हैं तो कोर्टिसोल बाकी सारी प्रोडक्शन कम कर देता है, लेकिन जो ट्यूमर से प्रोडक्शन कम हो रही होती है उसको नहीं कम कर सकता। तो जो आपका ज़ोलिंगर एलिसन सिंड्रोम है इसमें क्या बना हुआ है, ट्यूमर। तो जो आपका सेक्रेटिन है इसका ट्यूमर के ऊपर कोई बस नहीं चलता, इसका ट्यूमर के ऊपर कोई बस नहीं चलता। तो आपने जब बाहर से सेक्रेटिन दिया, अगर तो गैस्ट्रिन ज्यादा का ज्यादा ही रहता है, अगर गैस्ट्रिन ज्यादा रहता है, मतलब अगर गैस्ट्रिन क्या रहता है, स्टिल इंक्रीज्ड, अगर जो गैस्ट्रिन है वो ज्यादा ही रहता है, अगर जो गैस्ट्रिन है वो ज्यादा रहता है, तो आपको पता चल गया कि यार इसको ना ट्यूमर है, इसको क्या, इसको ना ज़ोलिंगर एलिसन सिंड्रोम है, इसको क्या है, ज़ोलिंगर एलिसन सिंड्रोम है। फिर आपके पास एक और मरीज आया, जब आपने उसको सेक्रेटिन दिया बाहर से, जब आपने उसको सेक्रेटिन दिया बाहर से, तो उसमें जो गैस्ट्रिन था, उसमें जो गैस्ट्रिन था वो, वो था एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस की वजह से। उसमें जो गैस्ट्रिन था वो किसकी वजह से था, एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस की वजह से था, मतलब कि उसमें जी सेल प्रोड्यूस कर रहे थे। तो एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस की वजह से क्या था, उसको गैस्ट्रिन ज्यादा था। जब आपने उसको दिया सेक्रेटिन, तो सेक्रेटिन किसके पास गया, जी सेल के पास गया और उसकी उसकी प्रोडक्शन को कम कर दिया।
तो अगर आपका गैस्ट्रिन कम हो जाता है, अगर आपका गैस्ट्रिन कम हो जाता है तो आपको पता चल गया कि यार इसको ना क्या था, एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस था, ठीक है। तो जरा मैं इसको, इस लाइन को कंप्लीट कर दें कि जो सिक्रेटिन होता है, सिक्रेटिन का, सिक्रेटिन, सिक्रेटिन कांट, इधर एक गोल्डन लाइन लिखें, secretin can't decrease, secretin can't decrease, secretin कम नहीं कर सकता। किसको नहीं कम कर सकता? Secretin can't decrease gastrin production, gastrin production from tumour. अगर ट्यूमर से आपकी गैस्ट्रिन बन रहा है तो उससे उसको सिक्रेटिन कम नहीं कर सकता। और किसी भी वजह से सिक्रेटिन, गैस्ट्रिन ज्यादा है तो आपका सिक्रेटिन कम कर देगा, लेकिन अगर ट्यूमर से आपका गैस्ट्रिन बन रहा है तो उससे, उसके ऊपर सिक्रेटिन का कोई बस नहीं चलता। तो secretin can't decrease gastrin production from tumour. अगर ट्यूमर से आपका गैस्ट्रिन बन रहा है तो उससे क्या हो सकता है, उससे सिक्रेटिन आपका कोई बस नहीं चलता। तो अब आपके पास दो मरीज आए हैं, एक का नाम शकील है और एक का नाम क्या है, शकील है। जो शकील है उसको क्या है, ज़ोलिंगर एलिसन सिंड्रोम है, मतलब कि उसमें ट्यूमर है, उसमें क्या है, ट्यूमर है और उसकी वजह से गैस्ट्रिन ज्यादा है। जब आपने उसको सिक्रेटिन का इंजेक्शन लगाया, बाहर से जब आपने उसको सिक्रेटिन लगाया तो अगर उसका गैस्ट्रिन स्टिल सेम रहता है, उस पर कोई इफेक्ट नहीं आता, तो आपको पता चल गया कि यार इसको ना ट्यूमर है, इसको क्या है, जी सेल का ट्यूमर है, इसको ज़ोलिंगर एलिसन सिंड्रोम है। लेकिन आपने जब उसको एक्सोजीनस सिक्रेटिन लगाया, अगर उसका गैस्ट्रिन कम हो जाता है, अगर उसमें गैस्ट्रिन कम हो जाता है तो आपको पता चल गया कि यार इसको क्या है, एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस है, इसको क्या है, एट्रोफिक गैस्ट्राइटिस है। और it is very very important question, ये यूवर्ल्ड का क्वेश्चन है, अगर आपने USMLE करना है तो आपको ये क्वेश्चन लाजमी मिलेगा। तो मुझे जरा शाह बात जल्दी से बताएं कि आपको समझ आ गई है कि आप दो मरीजों को कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे। जी डॉक्टर कुकब फातिमा, जरा बताएं आप मुझे कि अब समझ आ गई है। मैंने कोशिश की है स्लो पढ़ाऊं, लेकिन आपको समझ आनी चाहिए इसकी। चलें जी, तकरीबन सबको समझ आ चुकी है। ओके, अच्छी बात है, अगर समझ आ गई है तो मुझे बड़ी खुशी हुई है जान के कि आपको समझ आ गई है। जरा हम आगे चलते हैं, अब जरा अगले पेज पे चलें और अगले पेज पे हमने क्या बातें करनी है। देखो ये जो बुक पे सारा कुछ लिखा हुआ है ना, ये सारा कुछ लिखा ही हुआ है। आप, आप मैं इसको आधे घंटे में भी पढ़ा सकता था, स्लो स्लो मैं इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि आपको पता तो चले कि एमसीक्यूज कैसे आते हैं, इसमें कोई टेक्निकलिटीज क्या है, आपने हॉस्पिटल में इसको कैसे यूज करना है। ठीक हो गया, तो ये इसमें यही सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं, बाकी बुक पे तो सारा लिखा ही हुआ है। जरा हम आगे चलते हैं और आगे आपके नेक्स्ट पेज पे उसने लिखा हुआ है Secretory Products, कि जो आपकी जीआईटी में Secretory Products होते हैं उन उनमें क्या क्या आता है। तो ये इंतहाई आसान है, इसमें कोई मसले वाली बात नहीं है। इसको जरा जल्दी से पढ़ते हैं और इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको एंड पे पढ़ते हैं, और that is your intrinsic factor. सबसे पहले हम पढ़ते हैं गैस्ट्रिक एसिड। आपको पता है कि जब आप खाना खाते हो तो आपकी स्टमक में एसिड रिलीज होता है और उसको हम कहते हैं गैस्ट्रिक एसिड। उसको हम क्या कहते हैं, गैस्ट्रिक एसिड कहते हैं। अब जो गैस्ट्रिक एसिड होता है कौन बनाता है, हमारे पराइटल सेल्स बनाते हैं। हमारी स्टमक में क्या होते हैं, पराइटल सेल्स होते हैं, और वो क्या बनाते हैं, पराइटल सेल्स क्या बनाते हैं, गैस्ट्रिक एसिड बनाते हैं। अब गैस्ट्रिक एसिड कब बनता है, हमारे पराइटल सेल्स बनाते हैं, और कब बनता है, मतलब जो गैस्ट्रिक एसिड है ये क्या करता है, हमारी स्टमक की पीएच को लो कर देता है। स्टमक स्टमक की पीएच लो का मतलब क्या है कि ये क्या कर देता है, एसिडिक कर देता है, स्टमक को एसिडिक इन्वायरमेंट बना देता है ताकि जो हमारा pepsin है वो अच्छे तरीके से काम कर सके। ओके, और उसके अलावा आप इसने लिखा हुआ है, बल्कि इसको ना जो इसकी मतलब स्टिमुलेशन कैसे होती है, इसकी स्टिमुलेशन होती है वेगल स्टिमुलेशन, मतलब जो वेगस नर्व है वो इसकी स्टिमुलेशन कराती है। ओके, जरा मैं आप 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 लोगों का टेस्ट तो लूँ ना। अच्छा, एक पेशेंट है और उसमें एसिड बहुत ज्यादा बन रहा है, उसको आ, मतलब एसिड एचसीएल बहुत ज्यादा प्रोडक्शन हो रही है, ठीक है, और आपने उसको ना, आपने सोचा कि यार वेगस नर्व ना इसकी स्टिमुलेशन करवा रही है एसिड की, तो मैं ऐसा करता हूं या करती हूं, आप बड़े सियाने बने और आपने उसको दे दी एट्रोपिन, ठीक है, आपने उसको जो एसिटाइलकोलिन था, मतलब जो वेगस नर्व का न्यूरोट्रांसमीटर है उसको आपने ब्लॉक कर दिया बाय गिविंग एसिटाइलकोलिन। तो मुझे शाबाश जल्दी से बताना कि क्या उसका एसिड कम हो जाएगा या सेम रहेगा? जब आपने उसको एसिटाइलकोलिन दी, सॉरी उसको एट्रोपिन दी, बिथेनिकोल दी, कार्बाकोल दी, कोई भी ऐसी ड्रग दी जिसने एसिटाइलकोलिन को ब्लॉक किया, तो क्या उसमें एसिड सेम रहेगा या कम हो जाएगा? जी सारे सही बता रहे हैं, एक्सीलेंट, शाबाश। जो कम बता रहे हैं वो जरा सुन लें। मैंने कल आपको बताया था कि जब वेग, जो वेगल स्टिमुलेशन होती है, एसिड ये कैसे कैसे पैदा करती है? वेगल स्टिमुलेशन ने नॉर्मली क्या बनाना था, एसिटाइलकोलिन बनाना था, लेकिन जो वेगस नर्व है यहाँ पे जब ये एसिड प्रोड्यूस करती है तो ये क्या करती है, ये आपकी जीआरपी बनाती है। जब जीआरपी बनती है तो क्या होता है, आपकी गैस्ट्रिन बनता है, ठीक है, क्या होता है, गैस्ट्रिन बनता है, और गैस्ट्रिन ने आगे एसिड को इंक्रीज कराना था, ऐसे ही था ना, गैस उसने गैस्ट्रिन ने इंक्रीज कराना था। अब आपने उसको एट्रोपिन तो दे दिया, एट्रोपिन एसिटाइलकोलिन को कम तो कर देगी, एसिटाइलकोलिन को काम नहीं करने देगी, उसकी मोटिलिटी कम कर देगी, बाकी सारी चीजें कम कर देगी, लेकिन चूंकि वेगल स्टिमुलेशन आपकी जीआरपी बना रही है तो एट्रोपिन का जीआरपी के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं आएगा, आपका गैस्ट्रिन सेम रहेगा, आपका हाइड्रोजन भी सेम रहेगा, मतलब कि एसिड क्या रहेगा, सेम का सेम ही रहेगा। और ये इंपॉर्टेंट बात है, इंपॉर्टेंट तो खैर इतनी बात नहीं है, लेकिन ये आपकी उसमें लिपन कोट में भी लिखी हुई है, उसमें बीआरएस में भी लिखी हुई है, और आपकी firstaid में भी लिखी थी कल, कल मैंने आपको समझाई थी। ठीक हो गया, जरा हम आगे चलते हैं। तो this is all. उसके बाद लिखा हुआ है कि अगर ये मतलब कम कैसे होता है, तो कल हमने पढ़ा था कि जो गैस्ट्रिन होता है, गैस्ट्रिन क्या करता है, हमारे एसिड को ज्यादा करता है। उसके बाद मैंने कहा था कि जब गैस्ट्रिन अकेला काम नहीं कर पाता तो ये अपने हमसायों की मदद ले लेता है, और इसके हमसाये कौन है, हिस्टामिन। तो इन जो इंटेरोक्रोमाफिन लाइक सेल्स हैं ये क्या पैदा करते हैं, हिस्टामिन बनाते हैं, उससे क्या होता है, हमारा गैस्ट्रिक एसिड ज्यादा बनता है। उसके बाद जो आपके सोमैटोस्टेटिन है, सोमैटोस्टेटिन में मैंने अभी आपको पढ़ाया कि जो सोमैटोस्टेटिन है ये ये क्या है, जहां पे ये जाते हैं काम रोक देते हैं। तो सोमैटोस्टेटिन से के साथ आपका जो एसिड होगा वो कम होगा, अगर सोमैटोस्टेटिन ज्यादा है तो एसिड क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। उसके बाद जो आपका जीआईपी है जिसने इंसुलिन को इंक्रीज करना था, ये क्या करता है, ये क्या करता है, ये भी कम कर देता है, किसको, एसिड को कम कर देता है। उसके अलावा आपके लिखा हुआ है प्रोस्टाग्लैंडिन, ठीक है, जो प्रोस्टाग्लैंडिन इसको हम आगे जाके पढ़ेंगे, जो प्रोस्टाग्लैंडिन होता है ये भी एसिड को कम करते हैं। उसके अलावा उसके अलावा आपके आते हैं जी सिक्रीटिन, ठीक है, जो सिक्रीटिन होता है ये भी क्या करता है, ये भी क्या करता है, आपके एसिड को कम करता है, ये भी क्या करता है, आपके एसिड को कम करता है। अच्छा, Secretin भी कम करता है, पीजी भी कम करता है, जीआईपी भी कम करता है, सोमैटोस्टेटिन, ये सारा कुछ क्या क्या करते हैं जी आपके कम करते हैं। ओके, हमें समझ आ गई है। उसके बाद आ, आगे है जी आपका इंट्रिंसिक फैक्टर, इसको जरा हम बाद में पढ़ते हैं, ये इंपॉर्टेंट है तो इसको एंड पे करते हैं। उसके बाद है जी pepsin. Pepsin आप माशाल्लाह एट्थ क्लास से पढ़ते आ रहे हो कि pepsin क्या होता है, ठीक है, pepsin. अच्छा, मैंने एक जगह पे ये सुना था, I am not sure about it, आपने एक कोल्ड ड्रिंक का नाम सुना होगा पेप्सी, बल्कि पी होगी, सुना क्या होगा, पी होगी, पेप्सी। जो पेप्सी थी, पेप्सी का नाम भी इस इस एंजाइम की बेस पे ऊपर बेस के ऊपर रखा गया था कि चूंकि जो आपकी ये pepsin है ये हमारी डाइजेशन करवाता है, तो पेप्सी को भी पहले इस कॉन्सेप्ट के साथ लॉन्च किया गया था कि वो क्या कराएगी, डाइजेशन करवाएगी, ठीक है। मतलब जब आप कोक पीते हो तो उससे क्या होती है, आपकी डाइजेशन वगैरह होती है, और इस मतलब pepsin से ही उसको मुतासर होकर आपको वो पेप्सी नाम रखा गया था। लेकिन मुझे मैंने किसी टीचर से सुना था, लेकिन मुझे श्योर नहीं है इसके बारे में, तो आप इंटरनेट से चेक कर सकते हैं, लेकिन मैंने मुझे ये आइडिया मेरे माइंड में था तो मैंने आपको बता दिया। जो pepsin होता है, pepsin कौन बनाते हैं, हमारे चीफ सेल्स होते हैं। चीफ सेल्स कहाँ पे होते हैं, चीफ सेल्स कहाँ पे होते हैं, स्टमक में, ठीक है। स्टमक में चीफ सेल्स होते हैं और वो क्या बनाते हैं, हमारे एक हार्मोन बनाते हैं, एक हार उसमें क्या होता है, उसमें क्या होता है, पेप्सिनोजेन। अब आपने याद रखना है कि जो हमारे मतलब चीफ सेल्स हैं ये क्या बनाते हैं, पेप्सिनोजेन, पेप्सिनोजेन। एक और चीज याद रखें, अपने पल्ले बांध लें, अपने माइंडों में घुसा लें कि ऐसी मतलब ऐसी प्रोटीन्स, ऐसे एंजाइम्स जिनके एंड में जेन आए, जिनके एंड में जीईएन आए, ऐसे एंजाइम्स जिनके एंड में जीईएन आए, उनमें क्या होता है, उनमें क्या होता है, they are inactive. ऐसे एंजाइम्स जिनके एंड में जेन आए, जो जिन है, मतलब कि जो इंसान नहीं है वो जिन है, वो क्या है, they are inactive. वो सारे के सारे क्या होते हैं, इनएक्टिव होते हैं। जिस तरह अभी हमने मिसाल पढ़ी पेप्सिनोजेन, आगे हम पढ़ेंगे ट्रेप्सिनोजन। जो ट्रिप्सिन है, ट्रिप्सिन जो एक होता है ट्रिप्सिनोजेन, ट्रिप्सिनोजेन क्या होता है, इनएक्टिवेट इनएक्टिव होता है और वो कन्वर्ट होता है ट्रिप्सिन में, ठीक है। तो जिनके एंड पे भी जेन आए, जो जिन है, जो इंसान नहीं है, वो क्या है, वो सारे इनएक्टिव हैं। और ये पेप्सिनोजेन कन्वर्ट होता है अपनी एक्टिव फॉर्म में, जिसको हम कहते हैं pepsin, जिसको हम क्या कहते हैं, pepsin कहते हैं। और ये क्या है, इसकी एक्टिव फॉर्म है। और इस इसकी कन्वर्जन कौन कराता है, आपकी एसिडिक पीएच। जो एसिड होता है, एसिड इसकी कन्वर्जन करवाता है। जो एसिड होता है इसकी क्या कराता है, कन्वर्जन करवाता है। ओके, और इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है प्रोटीन डाइजेशन। जो आप प्रोटीन खाते हो तो प्रोटीन को सबसे पहले कौन तोड़ता है, दैट इज योर pepsin. तो प्रोटीन की डाइजेशन करानी होती है इसने, इसने क्या करानी होती है, प्रोटीन की डाइजेशन करानी होती है। ओके, और इसका मतलब ये मतलब इंक्रीज कैसे होता है, वेगल स्टिमुलेशन से। वेगल स्टिमुलेशन में इसकी क्या होती है, वेगल स्टिमुलेशन से इस, इसकी प्रोडक्शन क्या होती है, इंक्रीज होती है। वेगल स्टिमुलेशन से इसकी प्रोडक्शन क्या होती है, इंक्रीज होती है। और ये बा, बाकी लोकल जो एसिड है, जो उसके अंदर लोकल एसिड पड़ा है, मतलब कि स्टमक के अंदर जो एसिड है, वो भी इसकी क्या करता है, इसकी प्रोडक्शन को ज्यादा करता है, इसकी कन्वर्जन को ज्यादा करता है। तो इसमें सिंपल सिंपल सी बातें हैं। उसके बाद उसने लिखा हुआ है Bicarbonates. जो Bicarbonates होते हैं, आपको पता है Bicarbonates हमारी जीआईटी में बनते हैं।
Bicarbonates. Bicarbonates क्या होते हैं? बेसिक होते हैं। जो बाइकार्बोनेट्स होते हैं इनकी पीएच क्या होती है? बेसिक होती है। और ये कहाँ पे बनती है? म्यूकोजल सेल्स, जो हमारे म्यूकोजा है, ठीक है, म्यूकोजल सेल्स, म्यूकोजा सेल्स किस किस में होते हैं? स्टमक में, मतलब जो हमारे स्टमक, ड्यूडिनम, स्टमक हो गया, ड्यूडिनम हो गया, उसके अलावा आपके जो सलाइवरी ग्लैंड्स हैं, ठीक है, सलाइवरी ग्लैंड्स भी क्या बनाते हैं? हमारे बाइकार्बोनेट्स बनाते हैं। बाइकार्बोनेट्स ने करना क्या होता है? और इसके अलावा मैंने आपको एक बहुत अहम पॉइंट बताया था कि बी से बाइकार्बोनेट और बी से ब्रूनर ग्लैंड, बी से बाइकार्बोनेट और बी से ब्रूनर ग्लैंड। मुझे जरा शाबाश जल्दी से बताना ब्रूनर ग्लैंड कहाँ पे होते हैं? ब्रूनर ग्लैंड कहाँ पे होते हैं? बी से बाइकार्बोनेट और बी से ब्रूनर ग्लैंड ड्यूडेनम में होते हैं, पक्की बात है, सोच लो, पक्की बात है, ड्यूडेनम में होते हैं सारे, माशाल्लाह जी, ओके। जो ब्रूनर ग्लैंड है ये कहाँ पे होते हैं? जो ब्रूनर ग्लैंड है आपके ड्यूडेनम में होते हैं और ये क्या पैदा करते हैं? आपके बाइकार्बोनेट पैदा करते हैं। ये क्या करते हैं? बाइकार्बोनेट पैदा करते हैं। और बाइकार्बोनेट का काम क्या होता है? न्यूट्रलाइज करना, ठीक है। ये क्या करता है? न्यूट्रलाइज करता है किसको? एसिड को। न्यूट्रलाइज करता है किसको? एसिड को, ठीक है, न्यूट्रलाइज करता है एसिड को। प्रोस्टाग्लैंडिन कैसे कम करता है इसको हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। जो प्रोस्टाग्लैंडिन होते हैं ये एसिड को कम कैसे करते हैं, इसको जब मैं आपको वो पढ़ाऊंगा ना गैस्ट्राइटिस, उसमें ये आएगा कॉन्सेप्ट कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन होते हैं ये उसको एसिड को कम क्यों करते हैं, ठीक हो गया, इसको हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। मतलब जब आप यूज करते हो ना एनसेड्स, तो आपने सुना होगा एक मतलब हम बहुत लंबे अरसे तक एनसेड यूज करें तो हमें मैदे में जख्म हो जाते हैं, तो उस उसका हम कॉन्सेप्ट इधर अप्लाई करेंगे, ठीक हो गया। अच्छा खैर हम आते हैं ब्रूनर जो ग्लैंड होते हैं, ब्रूनर ग्लैंड क्या करते हैं? बाइकार्बोनेट पैदा करते हैं और ये क्या करते हैं? न्यूट्रलाइज करते हैं एसिड को, ठीक है, एसिड को ये क्या करते हैं? न्यूट्रलाइज करते हैं। उसके बाद उसने लिखा हुआ है कि it it increase by pancreatic and biliary secretion with, मतलब कि जब हम जो हमारा सिक्रीटिन है, बिलरी सिक्रीशन और पैंक्रियाटिक सिक्रीशन, इसकी क्या कर देता है? इन, इसकी प्रोडक्शन को ज्यादा कर देता है। और एक चीज उसने लिखी हुई है कि जो हमारा गैस्ट्रिक एपिथेलियम है, गैस्ट्रिक एपिथेलियम, जो गैस्ट्रिक एपिथेलियम होता है उसमें उसमें क्या होता है? म्यूकस होता है, मतलब it is trapped in mucus. देखिए मैं आपको समझाता हूँ, देखिए फर्ज करें ये क्या है आपकी जीआईटी है, ठीक है, और इसके अंदर क्या है? एपिथेलियम है। ये क्या है आपका? एपिथेलियम है। एपिथेलियम के ऊपर क्या होगा? म्यूकस होगा। एपिथेलियम के ऊपर क्या होगा? म्यूकस होगा। तो आपने याद रखना है जो बाइकार्बोनेट होते हैं ये क्या होते हैं? ये ट्रैप्ड होते हैं, ठीक है, ये क्या होते हैं? ट्रैप्ड होते हैं। किस में ट्रैप्ड होते हैं? म्यूकस के अंदर। तो इसमें कोई कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी बात है कि जो बाइकार्बोनेट होगा म्यूकस के अंदर धंसा हुआ होगा। जो बाइकार्बोनेट होगा ये क्या होगा? म्यूकस के अंदर धंसा हुआ होगा। तो ये आपने याद रखना है, ठीक हो गया। तो ये it is all about bicarbonate. अब जरा हम एक पॉइंट की तरफ आते हैं और वो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो आपको लाजमी लाजमी आना चाहिए, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अब माशाल्लाह आप खाते हो, खाने खाते हो, डिफरेंट किस्म के खाने खाते हो, आप ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाते हो, डिफरेंट खाने खाते हो, तो आप उसमें क्या खा रहे हो? आप उसमें Vitamin B-12 खाते हो। आप उसमें क्या खाते हो? Vitamin B-12 खाते हो। जब आप फर्ज करो कि ये आपका क्या है, ठीक है, ये आपका मुंह शरीफ है और ये आपने खाना खाया, ठीक है, ये आप स्माइल कर रहे हो और आपने क्या किया, आपने Vitamin B-12 खाया। इसको जरा समझ लेना गौर से, बहुत इंपॉर्टेंट ये बात है।
आपने क्या किया, आपने विटामिन बी ट्वेल्व को अपने खाने के जरिए खाया। जब आपने विटामिन बी ट्वेल्व खाया तो आपके जो सलाइवरी ग्लैंड्स थे, ठीक है, जो आपके सलाइवरी ग्लैंड्स थे उन्होंने क्या बनाया, उन्होंने आपका सलाइवा बनाया। जो सलाइवरी ग्लैंड्स थे उन्होंने एक तो सलाइवा बनाया, एक तो उन्होंने क्या बनाया, आपका सलाइवा बनाया, और इसके साथ उन्होंने एक और चीज बनवाई और उसको हम कहते हैं आर बाइंडर। इसको गौर से सुनना, ये आपको याद होनी चाहिए पूरी कहानी, कहानी की तरह याद करना है इसको। जो सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं, एक तो वो सलाइवा बनाएंगे और वो क्या बनाएंगे, आर बाइंडर। अब जो आर बाइंडर है, आर बाइंडर कहेंगे कि यार मैं भी अकेला हूं और ये जो विटामिन बी ट्वेल्व है ये भी अकेला है, तो ये क्या करेंगे, आर बाइंडर इस विटामिन बी ट्वेल्व के साथ क्या हो जाएंगे, अटैच हो जाएंगे। तो जो आपका विटामिन बी ट्वेल्व है, ये मैंने लिख दिया विटामिन बी ट्वेल्व, और इसके साथ आपका क्या अटैच है, आर बाइंडर, ठीक है। ये एक कॉम्प्लेक्स बन गया और ये आपकी है ओसोफेगस, ठीक है, ये क्या है आपकी ओसोफेगस है। अब ये जो सारी चीजें हैं, ये पूरा कॉम्प्लेक्स किस में मूव कर रहा है, आपकी ओसोफेगस में मूव कर रहा है। उसके बाद ये आपका क्या है, मिद है, ठीक है, ये आपका क्या है, स्टमक है, ठीक हो गया। स्टमक में ये पड़े हुए हैं क्या, पैराइटल सेल्स। स्टमक में क्या पड़े हुए हैं, पैराइटल सेल्स। अब पीछे से आपका विटामिन बी ट्वेल्व आ रहा है, लेकिन विटामिन बी ट्वेल्व अकेला नहीं है, उसके साथ आर बाइंडर भी है, उसके साथ आर बाइंडर भी पड़ा हुआ है, ठीक है। तो जो विटामिन बी ट्वेल्व है इसके साथ क्या है अटैच आपका आर बाइंडर, ये आपकी स्टमक में आ गया, ये क्या आ गया आपकी स्टमक में आ गया, ओके। अब आप कहते हैं कि यार ये आगे जा, जा रहा है, जा रहा है, और ये है आपका ड्यूडिनम, ठीक है, ये जो सी शेप्ड है ये ड्यूडिनम है, और ये आ, आप फर्ज करें कि ये क्या है आपकी स्मॉल इंटेस्टाइन है, और ये ये क्या है आपका इलियम है, ठीक है। ये जो मैंने सर्कल लगाया है ये क्या है, इलियम है। अब आप सबसे पहला एमसीक्यूज तो ये है कि जो विटामिन बी ट्वेल्व है ये कहाँ से अब्जॉर्ब होता है, तो विटामिन बी ट्वेल्व की Absorption होती है टर्मिनल इलियम में। विटामिन की बी ट्वेल्व की Absorption कहाँ पे होती है, टर्मिनल इलियम पे। अब जो आर बाइंडर है वो पीछे से लेके आ रहा है, और यहाँ पे आपका पड़ा हुआ है एक दुश्मन, और जिसको हम कहते हैं पैंक्रियाज। ये क्या पड़ा हुआ है आपका, पैंक्रियाज पड़ा हुआ है, और पैंक्रियाज क्या बना रहा है, पैंक्रियाटिक एंजाइम बना रहा है, ओके। अब यहाँ पे आपका विटामिन बी ट्वेल्व और आपका जो आर बाइंडर है वो ड्यूडेनम में आ चुका है। जो आपके ये ये स्टमक में क्या पड़े हुए हैं, पैंक्रियाटिक सेल्स। स्टमक में क्या पड़े हुए हैं, स्टमक में क्या पड़े हुए हैं, पैराइटल सेल्स। स्टमक में आपके क्या पड़े हुए हैं, पैराइटल सेल्स। जो पैराइटल सेल्स हैं, एक तो ये एसिड बना रहे हैं, एक तो ये क्या बन रहे हैं, एसिड एचसीएल बना रहे हैं, लेकिन पैराइटल सेल्स इसके साथ साथ एक फैक्टर बनाते हैं और उसको हम कहते हैं इंट्रिंसिक फैक्टर, आईएफ। उसमें शॉर्ट फॉर्म में लिख लेता हूं आईएफ। तो जो आपके पैराइटल सेल्स हैं इन्होंने क्या बनाया, आईएफ बनाया, और आपका जो विटामिन बी ट्वेल्व है ये किसके साथ एंजॉय करता आ रहा है, आर बाइंडर के साथ। लेकिन जब ये जो आपका आर विटामिन बी ट्वेल्व और आर बाइंडर है, जब ये ड्यूडेनम में आते हैं तो ये क्या होता है, इसके ऊपर डाकू हमला कर देते हैं। डाकू कौन है, आपके पैंक्रियाटिक एंजाइम। जो पैंक्रियाटिक एंजाइम्स हैं ये इसके ऊपर हमला कर देते हैं, और ये क्या करते हैं, ये इनको जुदा जुदा कर देते हैं। आर बाइंडर को सेपरेट कर देते हैं, आर बाइंडर को सेपरेट कर देते हैं, और विटामिन बी ट्वेल्व को ये क्या कर देते हैं, सेपरेट कर देते हैं, इनको जुदा कर देते हैं, इनमें जुदाई डाल देते हैं।
अब विटामिन बी ट्वेल्व रह गया है अकेला, ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व क्या रह गया अकेला। लेकिन विटामिन बी ट्वेल्व क्या है, विटामिन बी ट्वेल्व क्या करता है, ये सोचता है कि यार जो ये, ये जो इंट्रिंसिक फैक्टर जो पराइटल सेल ने बनाया था ये भी तो अकेला है, तो जो इंट्रिंसिक फैक्टर है ये ड्यूडेनम में आता है और किसके साथ अटैच हो जाता है, हमारे विटामिन बी ट्वेल्व के साथ, ताकि उसका सफर अच्छे से गुजर सके। तो जो विटामिन बी ट्वेल्व है जब ये आपके ड्यूडेनम को क्रॉस करता है तो ये किसके साथ बाइंड हुआ होता है, इंट्रिंसिक फैक्टर के साथ। ये किसके साथ बाइंड हुआ होता है, इंट्रिंसिक फैक्टर के साथ। अब ये जो आपका ये जो पूरा कॉम्प्लेक्स है ये मूव करता है करता है करता है और किस में आ जाता है, आपकी टर्मिनल इलियम में। तो जो आपका टर्मिनल इलियम होता है यहाँ से आपके इंट्रिंसिक फैक्टर के साथ किसने अब्जॉर्ब होना था, आपके विटामिन बी ट्वेल्व ने। कि-, किसने अब्जॉर्ब होना था, विटामिन बी ट्वेल्व ने। तो it is it is whole summary of vitamin B twelve absorption. इसको जरा हम दोबारा पढ़ते हैं। देखो आपने खाना खाया, जब आपने खाना खाया तो उसके, आपके सलाइवरी ग्लैंड ने क्या पैदा किया, आर बाइंडर। अब आर बाइंडर और बी, विटामिन बी ट्वेल्व क्या हो जाएंगे, दोनों अटैच हो जाएंगे और ये कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। ये मूव करेंगे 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 और कहाँ पे पहुंच जाएंगे, हमारे ड्यूडेनम में। अब ड्यूडेनम में क्या, ड्यूडेनम में उसके ऊपर हमला कर देंगे। कौन हमला कर देंगे, डाकू हमला कर देंगे। डाकू कौन है, पैंक्रियाटिक एंजाइम। जब पैंक्रियाटिक एंजाइम इसके ऊपर हमला करेंगे तो इनको कर देंगे सेपरेट, इनके अंदर क्या आ जाएगी, जुदाई आ जाएगी, ठीक है। इनको क्या कर देंगे, सेपरेट कर देंगे। जब ये दोनों सेपरेट होंगे तो क्या होगा, विटामिन बी ट्वेल्व अब बेचारा तन्हा रह गया। तो आपको पता है कि जब विटामिन बी ट्वेल्व तन्हा रह जाएगा तो पीछे हम आपका जो इंट्रिंसिक फैक्टर है वो भी तो अकेला है, तो ये क्या करेंगे, ये आपस में बॉन्ड बना लेंगे, ये आपस में क्या कर लेंगे, शादी कर लेंगे। जब ये आपस में बॉन्ड बनाएंगे तो क्या होगा, ये इनका सफर अच्छे से गुजर जाएगा और जब ये टर्मिनल इलियम के पास आएंगे तो ये क्या हो जाएंगे, अब्जॉर्ब हो जाएंगे। ये क्या हो जाएंगे, अब्जॉर्ब हो जाएंगे। लेकिन आप कहते हैं कि ये जरूरी क्यों है? अगर इंट्रिंसिक फैक्टर के साथ हमारा विटामिन बी ट्वेल्व अब ना होता अटैच, अगर इंट्रिंसिक फैक्टर के साथ हमारा विटामिन बी ट्वेल्व अटैच ना होता तो क्या होता, विटामिन बी ट्वेल्व हमारे गटर में चला जाता, अब्जॉर्ब ही ना होता, गटर में चला जाता। ठीक हो गया। तो it is all about vitamin B twelve. ठीक है, विटामिन बी ट्वेल्व की अब्जॉर्प्शन इस तरह होती है। आर बाइंडर कहाँ पे बनता है, हमारे सलाइवरी ग्लैंड में। टूटता कहाँ पे है, पैंक्रियाटिक एंजाइम्स इन ड्यूडेनम, और फिर किसके साथ अटैच हो जाता है, इंट्रिंसिक फैक्टर के साथ। किसके साथ अटैच हो जाता है, इंट्रिंसिक फैक्टर के साथ। तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। ये मैंने आपको पूरा एक टॉपिक करा दिया, आगे आप, आपके लिखा हुआ है, ठीक हो गया, ओके जी। तो मुझे जरा शाबाश, पहले तो ये बताएं कि आपको इसकी समझ आ गई है कि हमने ये क्या पढ़ा, विटामिन बी ट्वेल्व की अब्जॉर्प्शन कैसे होती है, जल्दी बताएं। चलें जी, okay okay, very good, excellent, समझ आ गई है। अच्छा एक और चीज है, आ, एक पेज आगे चलें, आगे उसने लिखा होगा विटामिन बी विटामिन अब्जॉर्प्शन, ये पूरा टॉपिक है, मैंने पूरा टॉपिक करा दिया, विटामिन अब्जॉर्प्शन के नाम से पूरा टॉपिक आपको मिलेगा आगे, ठीक हो गया। अच्छा इसमें एक दो बातें और कर लेते हैं, फिर आपका टॉपिक खत्म हो जाएगा। देखें अब आप माशाल्लाह क्या हो, आप इंसान हो सारे, तो आप आ, सारे प्लांट्स भी खाते हो और आप गोश्त भी खाते हो, ठीक है, आप एनिमल भी खा, गोश्त भी खाते हो और क्या खाते हो, प्लांट्स भी खाते हो।
तो आप जो एनिमल्स, जब आप गोश्त खाते हो, मतलब जब आप एनिमल्स खाते हो तो एनिमल्स में जो आपको आयरन मिलता है, जो एनिमल्स में आपको आयरन मिलता है वो किस फॉर्म में होता है? वो होता है एफ ई टू फॉर्म में। किस फॉर्म में होता है? फेरिस फॉर्म में होता है। लेकिन आप जब आप कोई फर्ज करो आप साग खाते हो, आप पालक खाते हो, तो फर्ज करो आप प्लांट्स खाते हो, ठीक है, जब आप प्लांट्स खाते हो तो प्लांट्स में जो आयरन होता है वो किस फॉर्म में होता है? वो F E plus three form में होता है, F E plus three form में होता है। अब आपको पता होना चाहिए कि जो एफ ई टू फॉर्म है, सिर्फ जो एफ ई टू फॉर्म है इट इज अब्जॉर्बेबल, सिर्फ यही अब्जॉर्ब हो सकती है। जो एफ ई थ्री फॉर्म है ये अच्छे तरीके से अब्जॉर्ब नहीं होती। तो जो आपकी एफ ई टू फॉर्म है अब्जॉर्बेबल है, ये क्या है? अब्जॉर्बेबल है। और ये आयरन कहाँ पे अब्जॉर्ब होता है? आयरन आपके अब्जॉर्ब होता है किस में अब्जॉर्ब होता है? ड्यूडिनम में। आयरन कहाँ पे अब्जॉर्ब होता है? ड्यूडिनम में। और अब आप कहते हैं कि यार फिर ये जो हम पौधों से आयरन खाते हैं इसका क्या बनता है? जो आपका एफ ई थ्री है ये इसका फिर क्या बनता है? तो इसमें जरा देख ले, जो आपका एफ ई थ्री है, एफ ई थ्री, ठीक है, एफ ई थ्री ये कन्वर्ट हो जाता है किसमें कन्वर्ट हो जाता है? एफ ई टू में, एफ ई टू में। लेकिन इसको कन्वर्ट कौन कराता है? इसको कन्वर्ट कौन कराता है? तो आपके पास होता है एच सी एल, ठीक है, आपके पास होता है एच सी एल। जो स्टमक की एसिडिक पीएच होती है, जो स्टमक का एसिड होता है, वो क्या करता है? हमारी एफ ई थ्री को कन्वर्ट करता है किसमें? एफ ई टू में, ताकि अब वो अब्जॉर्ब हो सके। और अब्जॉर्ब कहाँ पे होना है? ड्यूडेनम में। ओके, लेकिन इसके अलावा एक और चीज होती है, that is your vitamin C, ascorbic acid जब जो इसका कहते हैं, जो विटामिन सी होता है, विटामिन सी क्या करता है? हमारे एफ ई थ्री को एफ ई टू में कन्वर्ट करता है, एफ ई थ्री को कन्वर्ट करता है किसमें? एफ ई टू में। ओके, ये तो एक सीधी सीधी सी बात है। उसके बाद जो आपका विटामिन बी ट्वेल्व है, जो विटामिन बी ट्वेल्व है ये किसमें अब्जॉर्ब होता है? आपके टर्मिनल इलियम में। किसमें अब्जॉर्ब होता है? टर्मिनल इलियम में। और मुझे सर शाबाश जल्दी से एक और बात बताना कि एक और चीज हमारी अब्जॉर्ब होती है टर्मिनल इलियम में, उसका क्या नाम है? आपके एमसीक्यूज हो जाएगा ये वाला। विटामिन बी ट्वेल्व कहाँ पे अब्जॉर्ब होता है? टर्मिनल इलियम में। लेकिन एक और चीज हमने रीनल सिस्टम में पढ़ी थी कि एक और चीज अब्जॉर्ब होती है आपके टर्मिनल इलियम में, और उसको हम क्या कहते हैं? जी डॉक्टर निमरा जफर बताएं जरा। फैट का नहीं, फैट नहीं होती। एक और चीज मैंने आपको कहा था, अभी हमने पढ़ी भी है वो, अभी तो बता दें, नहीं पता? चलिए मैं बताता हूँ। उसको हम कहते हैं बाइल, ठीक है। जो बाइल होता है, बाइल भी आपका कहाँ पे अब्जॉर्ब होता है? बाइल भी आपका टर्मिनल इलियम में अब्जॉर्ब होता है। बाइल भी आपका कहाँ पे अब्जॉर्ब होता है? टर्मिनल इलियम में। अच्छा मुझे दो मिनट बर्दाश्त कर लें, यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है और वो आपको समझ आनी चाहिए। देखो मैंने अभी आपको बताया कि जो एफ ई थ्री फॉर्म है, एफ ई थ्री फॉर्म को कन्वर्ट एफ ई टू फॉर्म में कौन कन्वर्ट करता है? आपका विटामिन सी, आपका विटामिन सी। अब जरा जो लावे, जिन लावों ने मुझसे रेस्पिरेटरी सिस्टम पढ़ा था, वो जरा आप मुझे आंसर करेंगे, और वो लाजमी आंसर करेंगे, चाहे वो गलत ही आंसर करें। मुझे आपने ये बताना है, ऐसी हीमोग्लोबिन, ऐसी हीमोग्लोबिन, हमने एक हीमोग्लोबिन पढ़ी थी, ऐसी हीमोग्लोबिन जिसमें जिसमें जो सेंट्रल आयरन है वो F E plus three form में होता है, F E plus three form में होता है, उस उस हीमोग्लोबिन को हम क्या कहते हैं? यस डॉक्टर काशिफ डॉक्टर काशिफ मेहर एक्सीलेंट। जो ऐसी हीमोग्लोबिन जिसमें iron F E plus three form में होता है, इसको हम कहते हैं मैथमो, इसको हम क्या कहते हैं? Methemoglobinemia, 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 okay, methemoglobinemia. ऐसी हीमोग्लोबिन जिसमें जो आयरन होता है वो F E plus three form में होता है। ओके, जरा बस दो लाभों ने आंसर बताया, बाकी सारे खामोश बैठे हैं। चलिए अगर नहीं पता तो इसको समझ लें। जो हीमो ऐसी हीमोग्लोबिन जिसमें जो आयरन है वो एफ ई थ्री फॉर्म में होता है, उसको हम कहते हैं मैथमोग्लोबिनीमिया। ओके, अच्छा मुझे आपने सोच के जरा बताना है, अगर एक मरीज आपके पास आ जाता है मैथमोग्लोबिनीमिया का, अगर आपके पास एक मरीज आ जाता है मैथमोग्लोबिनीमिया का, क्या आप उसको विटामिन सी रिकमेंड कर सकते हो या नहीं कर सकते? क्या आप उसको विटामिन सी रिकमेंड करोगे या नहीं करोगे? यस, सारे कह रहे हैं कि हम करेंगे, ठीक है, हम करेंगे, तो विटामिन सी हम करेंगे। तो आपने याद रखना है, हम मैथमोग्लोबिनीमिया को, हम मैथमोग्लोबिनीमिया का स्पोरेटिव स्पोरेटिव ट्रीटमेंट करते हैं, स्पोरेटिव ट्रीटमेंट करते हैं बाय, ट्रीटमेंट करते हैं by vitamin C, by vitamin C, ये एमसीक्यूज है, ठीक है। हम मैथमोग्लोबिनीमिया का विटामिन सी की मदद से क्या करते हैं, स्पोरेटिव ट्रीटमेंट करते हैं। हम उसको विटामिन सी के क्या देते हैं, अपना वो देते हैं, मतलब उसको विटामिन सी रिकमेंड करते हैं ताकि उसमें जो एफ ई थ्री फॉर्म है वो कन्वर्ट हो जाए कि इसमें F E plus two form में, F E plus two form में। अब आप सारे हैरान हो गए हैं कि यार हमने ये पढ़ा कहाँ से है, तो मैं आपको बुक से दिखा देता हूँ मैंने आपको पढ़ाया क्या है। देखिए ये ये हमने सारा पेज पढ़ लिया, ये भी हमने सारा पेज पढ़ लिया, ये हम कल पढ़ेंगे, ठीक है। और हमने पढ़ा है ये वाला, ठीक है, कहाँ गया ये विटामिन एंड मिनरल्स डेफिशिएंसी, ठीक हो गया। तो ये सारा कुछ आपने पढ़ लेना अच्छे से, अगर इसमें से कोई पॉइंट रह गया तो हम कल कर लेंगे। फिलहाल मैं रिकॉर्डिंग एक दफा एंड करता हूँ और मुझे शाबाश जल्दी से बताएं कि आपका कोई क्वेश्चन है, कुछ बात समझ नहीं आई तो बताएं, नहीं तो फिर हम इसको खत्म करते हैं। प्लस टू, नहीं नहीं, एफ ई प्लस थ्री को एफ ई प्लस टू में कन्वर्ट करते हैं। जो प्लस थ्री है एफ ई प्लस थ्री को कन्वर्ट करता है एफ ई प्लस टू में, ठीक है, एफ ई प्लस टू में डाइवेलेंट कैटायन में कन्वर्ट करता है। हाँ, फिमोरल हर्निया के एनाटॉमी कहा था और ए क्लोरेडिया, हाँ ए क्लोरेडिया का भी नहीं यार मैंने बताया। देखें जो ए क्लोरेडिया का आंसर था, आपने कहाँ गया हमारा वीआईपी, देखें ये आपका लिखा हुआ है वीआईपी, मतलब कि वेजो एक्टिव इंटेस्टाइनल पेप्टाइड। तो आपने याद रखना है जब क्या होगा, जब क्या होगा, जब वीआईपी ओमा होगा तो वीआईपी क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। जो वीआईपी होगा वो क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा। तो जब वीआईपी बहुत ज्यादा होगा तो उससे क्या होगा, गैस्ट्रिन कम बनेगा, ठीक है। जो वीआईपी होता है ये गैस्ट्रिन को कम करता है, जो वीआईपी होता है गैस्ट्रिन को कम करता है। तो जाहिर बात है जब गैस्ट्रिन कम होगा तो क्या होगा, आपका एचसीएल भी कम बनेगा, ठीक है, आपका क्या होगा, एचसीएल भी कम बनेगा। तो ए क्लोरेडिया क्यों होता है वीआईपी ओमा में, क्योंकि जो वीआईपी है, वीआईपी क्या करता है, गैस्ट्रिन की प्रोडक्शन को कम करता है। जब गैस्ट्रिन की प्रोडक्शन कम होती है तो क्या होता है, क्या, क्या होता है, हमें ए क्लोरेडिया हो जाता है, एसिड कम प्रोड्यूस होता है, ठीक हो गया। तो यही इसका आंसर था। अच्छा, उसके बाद हम पीछे जरा चलते हैं और फिमोरल हर्निया कहाँ गया हमारा। देखिए फिमोरल हर्निया के एनाटॉमी डॉक्टर क्या डॉक्टर मारिया, इसकी कोई खास एनाटॉमी नहीं है, मैंने सिर्फ आपको एक बात बताई थी कि आपने इसमें ये याद रखना है कि जो फिमोरल हर्निया होता है it is very common in females, जो खवातीन होती हैं उसमें ये बहुत कॉमन होता है, ठीक है, उसमें ये क्या होता है, बहुत कॉमन होता है। और जो फिमोरल हर्निया होता है, फिमोरल हर्निया की सिर्फ एनाटॉमी आपने इतनी याद रखनी है कि इसमें होता क्या है, कहाँ गया वो हमारी कल वाली एक तस्वीर थी, मैं आपको वो दिखाता हूँ, किधर गई, एक मिनट मैं दिखाता हूँ आपको पिक्चर, वो नहीं तो मैं शेयर कर दूंगा ग्रुप में। ये देखें, ये आपका फिमोरल हर्निया की इस डायग्राम में काफी क्लियर कट मतलब पिक्चर नजर आ रही होगी आपको। जो फिमोरल हर्निया है, जो फिमोरल हर्निया इसकी जो मतलब मीडियल वाल है वो कौन सा मसल बनाता है, आपका बनाता है रेक्टस एब्डोमिनस, ठीक हो गया, रेक्टस एब्डोमिनस। और इसमें आपने चीज याद रखनी है कि जो इंग्वाइनल लिगामेंट है इसके बिलो, मतलब कि यहां से एक चीज हर्निएट करेगी और वो इंग्वाइनल लिगामेंट के नीचे आएगी, ठीक है, इंग्वाइनल लिगामेंट के बिलो वो प्रोट्रूड करेगी, तो इसको हम फिमोरल हर्निया कहते हैं। बाकी इसकी जो एनाटॉमी है वो आपने करनी नहीं है और ना इतनी इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर आप करना चाहते हो तो आप किसी एनाटॉमी की बुक से देख सकते हैं, लेकिन मुझे इत, इतना पता है कि इत, ये जो एनाटॉमी आपके सामने लिखी हुई है ना, it is more than enough. और सिर्फ, सिर्फ इसमें आपको एक बात पता होनी चाहिए कि जो femoral hernia it is very common in female, females में ये बहुत कॉमन होता है। ऑक्ट्रियोटाइड वेरिसल ब्लीडिंग में कैसे हेल्प करता है, जो ऑक्ट्रियोटाइड है वेरिसल ब्लीडिंग में कैसे हेल्प करता है, आ, इसका अभी मेरे जहन में नहीं आ रहा, मैं आपको देख के बताता हूँ इसका ग्रुप में, ठीक है, ओके जी। बाकी और किसी का कोई सवाल हो तो बताएं, नहीं तो फिर हम क्लास एंड करते हैं।